पतंजलि विज्ञापन केस में आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान बेंच के सामने पतंजलि की ओर से एडवोकेट मुकुल रोहतगी ने कहा कि हमने माफीनामा फाइल कर दिया है, इसे 67 अखबारों में पब्लिश किया गया है। इस पर कोर्ट ने कहा कि आपके विज्ञापन जैसे रहते थे, इस एड का भी क्या वही साइज था? कृपया इन विज्ञापनों की कटिंग ले लें और हमें भेज दें। इन्हें बड़ा करने की जरूरत नहीं है, हम इसका वास्तविक साइज देखना चाहते हैं, ये हमारा निर्देश है। कोर्ट ने आगे कहा कि जब आप कोई विज्ञापन प्रकाशित करते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम उसे माइक्रोस्कोप से देखेंगे, सिर्फ पन्ने पर ना हो, इसे पढ़ा भी जाना चाहिए। कोर्ट ने रामदेव और बालकृष्ण को निर्देश दिया है कि वो अगले 2 दिन में ऑन रिकॉर्ड माफीनामा जारी करें, जिसमें लिखा हो कि उन्होंने गलती की। मामले की अगली सुनवाई अब 30 अप्रैल को होगी। दरअसल पतंजलि आयुर्वेद ने 22 अप्रैल को कई न्यूज़पेपर्स में माफीनामा प्रकाशित किया था, जिसमें उन्होंने माफी मांगते हुए भविष्य में कभी ऐसी गलती न दोहराने की बात कही थी। Supreme court Indian medical association की ओर से 17 अगस्त 2022 को दायर की गई याचिका पर सुनवाई कर रही है, जिसमें कहा गया है कि पतंजलि ने कोविड वैक्सीनेशन और एलोपैथी के खिलाफ नेगेटिव प्रचार किया है। वहीं खुद की आयुर्वेदिक दवाओं से कुछ बीमारियों के इलाज का झूठा दावा किया। Bureau report, Dainik Bhaskar.